तो गाइस सबसे पहले मैं अपना फ़ोटोशॉप खोल लेता हूँ और फ़ोटो लाइब्रेरी में जाके मैं मॉडल की पिक निकाल लेता हूँ। तो गाइस मैंने एक रिमिनी फोल्डर में रखा है अपनी मॉडल की पिक, तो मैं मॉडल का पिक सेलेक्ट करता हूँ और ऐड करता हूँ। तो गाइस आप लोग को यहाँ पे टूल्स में जाना है और आपको क्विक सिलेक्शन टूल को यूज़ करना है। गाइस जैसे मैं बैकग्राउंड पे कर रहा हूँ वैसे बारी बारी से आप भी करेंगे तो बैकग्राउंड कट करने में आपको आसान होगा। तो गाइज़ आप लोग टाइम देना फ़ोटो को कट करने में और बेहतर होगा और बेहतर कर सकते हो आप, मुझे पता है आप लोग बेहतर करोगे। तो गाइज़ जिसका जिसका बैकग्राउंड अच्छे से कट हो रहा है गाइज़ तो मैं मुझे कमेंट में बताना। और देख लो गाइज़ अगर हेयर पे कुछ चढ़ जाए ब्रश तो यहाँ से मूड में जाना और माइनस प्लस करके अपना एडजस्ट कर सकते हो गाइज़। तो मैंने अभी यहाँ से मूड चेंज कर लो, प्लस कर लो और धीरे धीरे से अपना बैकग्राउंड को चेंज करना। तो देख सकते हो गाइस बैकग्राउंड सेलेक्ट हो चुका है। अब हम लोग फर्स्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे टूल्स के, वहाँ पे रिफाइन पे जाके आपका जो हेयर छूट गया है तो वहाँ पे ब्रश हम लोग यूज करेंगे। देख सकते हो गाइस जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे करना आप, तभी आपका बैकग्राउंड अच्छे से सिलेक्ट हो पाएगा। तो देख सकते हो गाइस हेयर सेलेक्ट हो चुका है। तो अब हम लोग यहाँ से करेंगे क्लियर और उसके बाद सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे जाके यहाँ से प्लस वाले चिन्ह को हट, मतलब एक्स्ट्रा पार्ट जो है उसे हटा देंगे। तो गाइज हमारा PNG बन चुका है। अब फोटो लाइब्रेरी में जाके गाइज आपका बैकग्राउंड आसानी से लगा सकते हो। आप देख सक देख सकते हो मैं बैकग्राउंड लगा लेता हूँ। कोई भी आप बैकग्राउंड डाउनलोड करना, अगर बैकग्राउंड डाउनलोड नहीं करना आता तो प्रिंटरेस्ट में जाके आप लोग बैकग्राउंड अच्छी से अच्छी बैकग्राउंड एचडी क्वालिटी की आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे बैकग्राउंड ले लिया हूँ मैं, आप अच्छे से एडजस्ट कर लेता हूँ मैं। तो ये रहा, एडजस्ट मैंने कर लिया। यहाँ से सेव करूँगा और यहाँ से लेयर में जाके मॉडल के नीचे कर दूँगा बैकग्राउंड। देख लो गाइस बैकग्राउंड पे सेट हो चुका है। तो कितना आसान है फ़ोटो एडिट करना। तो यहाँ से एफएक्स में जाके गाइस यहाँ पे देख लो बहुत सारे ऑप्शन है, बेसिक है, सब कुछ है। यहाँ से आप लोग ब्लर कर सकते हो, देख देख सकते हो गाइस ब्लर हो रहा है। तो हमें ब्लर की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले से बैकग्राउंड ब्लर है तो मैं ब्लर नहीं करूँगा। तो यहाँ से सेलेक्ट करूँगा, उसके बाद गाइस यहाँ से डन करूँगा। तो डन करने के बाद हम लोग को सेव करना है फ़ोटो। यहाँ से डन करने के बाद सेव करूँगा। तो गाइस ये हमारा फ़ोटो। तो यहाँ से फ़ोटो को सिलेक्ट करके शेयर वाले ऑप्शन पे जाके हम लोग शेयर वाले ऑप्शन पे जाके सेव टू गैलरी करेंगे गाइस। उसके बाद जेपीजी में हम लोग सेव कर। वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। Thank.